Hello everyone, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह का वक्त हो चुका है, आठ बज गए हैं और बस मैंने नाश्ता रख दिया है बनने के लिए। बच्चे जा चुके हैं स्कूल और साथ ही साथ एक ब्लॉग मैंने ख़त्म भी किया था सुबह सुबह ही। तो चलिए, बच्चे जैसे गए स्कूल, नाश्ता रख दिया है बनने के लिए, बस आटा लगाने के लिए रह गया है। तो अभी फटाफट से थोड़ा सा आटा गूँथ लेती हूँ, थोड़ा सा रखा हुआ है। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले हॉल थोड़ा सा ठीक ठाक करते हैं। अभी ना पूरा फैला हुआ है और जल्दी से इसको ठीक ठाक करना है और फिर रोज़ की तरह ये। और अभी जैसे कि हम मैंने बताया भी था कि गांव जाना है, थोड़े दिन कुछ ही टाइम बचा है, तो अभी पैकिंग सैकिंग कुछ भी नहीं हुई है, बस सारे कपड़े मैंने इकट्ठा करके रख दिए हैं। तो आज और छोड़ देती हूँ, कल से मैं पैकिंग शुरू करूँगी, क्योंकि फिर चीज़ें ना फिर भूल जाती हैं बहुत सारी चीज़ें, तो इसीलिए तो फटाफट से चलते हैं और ठीक करते हैं। और बस इसके बाद बिस्तर सिस्तर यहाँ का ठीक करना है, बेडरूम का ठीक करना है। और अभी ये मतलब ब्रेकफास्ट का टाइम हो जाएगा तो इनको बीच में ब्रेकफास्ट भी दूँगी, बाकी अपने घर के काम चलते रहेंगे। तो चलिए आप लोग बने रहिए ब्लॉग में, मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद।
तो चलिए इसके बाद मैं यहाँ पास ना सबसे पहले जो बिस्तर है ना इसको झाड़ ओढ़ के रख देती हूँ। सुबह सुबह का जो सबसे पहले का काम होता है बच्चों के स्कूल जाने के बाद का काम, तो यही होता है कि सबसे पहले जो बिस्तर है पूरे घर में ना फैले हुए, तो इनको ना समेट के रख देना है ताकि मतलब पूरे दिन के लिए थोड़ा सा घर व्यवस्थित हो जाता है। तो चलिए पहले तो मोटा वाला कंबल, फिर सारे कंबल फोल्ड करके एक जगह ना रख देंगे। फ़िलहाल यहाँ पर सभी कंबल संबल नहीं रहने वाले, थोड़ा सा बिस्तर ना ठीक ठाक करके सारा मतलब इधर का ठीक कर दूँगी। साथ में जो नीचे गद्दा मैं रखती हूँ उसको अभी सीधा कर, कर दिया है, क्योंकि साफ़ सफाई करना है। एक बार साफ़ सफाई हो जाती है ना तो फिर दिन भर के लिए फुर्सत हो जाते हैं। ऐसा नहीं है मतलब झाड़ू फिर एक दो बार लगाना पड़ता है, जैसे कि लंच के बाद या कभी-कभी शाम को भी लगाना पड़ जाता है, ये कि पूरी चीज़ें हटाकर और फिर ना क्लीन नहीं करनी पड़ती। तो चलिए यहाँ पास हमने झाड़ के जो कंबल डला हुआ है सोफे में और उसको फिर से अच्छे से सारे कुशन वुशन हमने सेट कर दिए हैं। इसके बाद कुछ कपड़े थे, तो कुछ कपड़े ऐसे हैं कि मतलब मशीन में नहीं लगाने हैं, जीन्स हो गए, तो इनको सबको ना जेंटल से या आ, मतलब इजी से साफ़ कर दूँगी। तो जेंटल था यहाँ पास, तो उसको ना अच्छे से थोड़ा सा जितना यूज होगा उतना पानी में डाल दिया है। इसको भिगो के जो न्यू कपड़े हैं तो इनको ना सर्फ से या मशीन में नहीं डालना चाहिए, वो ख़राब हो जाते हैं जल्दी से। और बाकी के जो डेली के कपड़े हैं ना तो इनको मैं सर्फ में भिगो के रख देती हूँ। तो ज़्यादा कपड़े नहीं थे, थोड़े से ही थे, तो इसीलिए सारे कपड़े मैंने डाल दिए ऐसे ही मसी मतलब हाथ से धुलने के लिए। और छोटी वाली बकेट में कपड़े सारे नहीं अच्छे से मतलब भिगोते बन रहा था, तो मैंने यहाँ पर टब में डाल दिया है।
और कपड़े रख दिए हैं अच्छे से, मतलब काफ़ी आधे घंटे के लिए भी <clears throat> मतलब फूल जाएंगे। तो इसके बाद फिर उनके बाद मैं धुलाई करने वाली हूँ। इसके बाद फिर किचन में आ गई हूँ, नाश्ता हो चुका था सबका और सारे बर्तन मैंने रख दिए हैं सिंक में। तो फटाफट से अब क्या बारी आती है किचन क्लीन करने की, तो जल्दी जल्दी से ना किचन क्लीन कर लेते हैं। खा ज़्यादा गंदा तो नहीं है, मगर है कि साफ़ सुथरा हो जाता है तो फिर थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगता है। तो चलिए इसके बाद थोड़ा सा ये जो बर्तन की जाली है ना, इस पर मैं पेपर डाल के रखती हूँ, तो इनके सारे ना पेपर मैं हटा देने वाली हूँ एक एक करके। तो सबसे पहले मैं टोकरी के साइड का ना पेपर, सॉरी जहाँ कटोरियाँ रखी थी तो उसका पेपर हटा दिया। इसके बाद जो गिलास वाला सेक्शन है तो इसको भी पेपर हटा के और सारी गिलासों को वैसे फिर से रख दूँगी थोड़ा सा साफ़ करके। इसके बाद सबसे ऊपर वाले जो बड़े बड़े बर्तन रखे रहते हैं तो इसको भी और मतलब अच्छे से साफ़ कर देना। साफ़ करना था मतलब पेपर इस वाला भी फ़िलहाल मैं नहीं डालने वाली, ऐसे ही रखने वाली हूँ बर्तन की जाली में। फिर देखेंगे आगे चल के कि अगर ज़्यादा गंदा होगा तो फिर मैं इसमें पेपर में डाल दूँगी। तो थोड़ा सा लगे हाथ ना फटाफट से पूरी जाली भी साफ़ कर लेते हैं। और इसमें ना आपको धूल तो आती ही है, बहुत ज़्यादा जम जाती है और थोड़े बहुत बर्तन गीले रहते हैं तो बर्तन बहुत जल्द, बर्तन की जाली ना बहुत जल्दी गंदी होती है। तो लगे हाथ थोड़ा सा इसको भी अच्छे से हमने साफ़ कर दिया है। और थोड़ा सा साफ़ कर दो ना, स्टील की है तो मतलब चमकने भी लगती है। जैसे कि बर्तन स्टील के ना अच्छे से साफ़ हो जाते हैं ना तो बहुत अच्छे देखने में लगते हैं। तो बस सेम ये भी है। और इसके बाद ही जो रैक बना हुआ है, रैक के नीचे नीचे ना थोड़ा सा गंदा समझ में आ रहा था, क्योंकि मैं साफ़ तो करती हूँ मगर नीचे से खड़े होके पूरा ऊपर तक हाथ नहीं पहुँचता है। तो थोड़ा सा आज टाइम देके ना इसको मैं अच्छे से ना क्लीन कर देती हूँ और ना सामने से दिखता है कि हाँ वो गंदा है।
का लिया है? कुछ नहीं।
नहीं चोट पड़ेगी बहुत
काहे रखे?
जम जाए ऐसे
ठंडा नहीं आए।
ठंडा है।
हाँ।
वो आएगा।
बहुत पीती है तू मंकू।
क्या तुम कर रहा है?
रख के गया फ्रिज में।
तो अरे वो जम जाएगा तो खराब हो जाएगा तभी लोग इसको। देता हूँ।
तो चलिए यहाँ पास मैं रख दी थी ना खाना बनने के लिए, साथ ही साथ बच्चों को बन रहा था बनाना शेक, कोई लस्सी, यही काम चल रहा था। और मैंने अभी दाल रख दिया है, तो मुझे नहीं लगता कि मैंने दाल रखा है कोई खाना खाने वाला है फ़िलहाल अभी, क्योंकि आ, सब लोग कोई मैंग के लिए बन गया बनाना शेक, तो उसने फ्रिज में फ़िलहाल जैसे कि मैं भी लोगों ने सुना कि वो फ्रिज में रख दिया है। इसके बाद बच्चे भी आ चुके थे स्कूल से, थोड़ा सा सॉरी बच्चे तो पहले जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा आ ही गए थे, तो कपड़े वपड़े बच्चों के ड्रेस पड़े रहते हैं ना, तो बस इनको ना निकाल के, और अभी जैसे कि इनको आज नहीं धुलना है कल धुलना पड़ेगा, तो फ़िलहाल आज मैं सब सारे ना कपड़े इकट्ठा करके रख देती हूँ, क्योंकि पूरे घर में ना कपड़े फैले ना रहें। और बस इनको कल कल धुलेंगे। फ़िलहाल यहाँ पर मैं चेक कर रही थी कि अगर एक दिन के पहन जाने लायक होंगे तो ठीक है, क्योंकि एक एक दिन ही पहन के गए हैं ड्रेस। पर क्या गर्मी का टाइम है ना तो अजीब सी स्मेल आने लगती है ना तो कपड़े धुलना ही पड़ता है मतलब एक दो दिन या एक दिन के बाद। और यहाँ पास मैं बना रही थी, रखा हुआ था मक्खन, मलाई इकट्ठा थी और अभी फ़िलहाल सिर्फ दाल बनी है, चावल अभी नहीं बना है, क्योंकि थोड़ा सा मैं लेट रखूँगी खाना बनने के लिए। तो जैसे कि अभी आप लोगों ने बनाना से कोई लस्सी ये सारा चीज़ें बन गई हैं ना तो थोड़ा सा मैं चावल वावल ना लेट रखने वाली हूँ, करीब दो बजे के बाद ही। तो फिर आराम से जिसको खाना होगा थोड़ी सी ही बनाऊँगी, बाकी का मतलब जिसको खाना हो खाएगा, थोड़ा सा ही बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पास मैं चम्मच से ही ली थी, ज़्यादा कुछ नहीं यार, चम्मच से ही, क्योंकि गर्मी टाइम गर्मी पड़ रही है ना तो आप इसको थोड़े टाइम के लिए चम्मच या करछुली कुछ भी लेके घुमा दो ना तो बहुत ईज़िली मक्खन इसका बन जाता है। बस करीब मैं दस मिनट लगा होगा आराम से, मतलब आराम से कि हाथ ना दर्द करे। इसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी ठंडा पानी, एकदम से ठंडा फ्रीज़र में मैं रखी थी कल से, हाँ जमा नहीं था मगर ठंडा अच्छा था, तो हल्का हल्का बर्फ़ भी इस पर जम गया था। और ठंडा पानी डालने के बाद भी इसको मैं अच्छे से ना ऐसे करीब दो तीन मिनट के लिए घुमा दूँगी। आप चाहे तो मथाने से भी कर सकते हैं या ब्लेंडर से। ब्लेंडर से इस बार मैंने निकाला ही नहीं, हाथ से ही कर लिया था। बस अच्छे से बन गया था घी। और फटाफट से ना अब मैं ठंडा पानी डालने के बाद अच्छे से <coughs> सॉरी सॉरी मिक्स कर लेती हूँ। और यहाँ पास अब निकाल लेते हैं, देख सकते हैं कि पूरा मक्खन अच्छे से बन चुका है। बस फटाफट से निकालते हैं कढ़ाई और इसमें ना निकाल लेंगे। अब चाहे तो ठंडे पानी से एक दो बार मक्खन को ना साफ़ कर लेंगे तो जो इसकी एक्स्ट्रा लस्सी होगी ना वो निकल जाएगी। पर फ़िलहाल मेरे पास ठंडा पानी और नहीं था, मैंने इतना ही रखा था, तो इसीलिए मैं नहीं धुलने वाली ऐसे ही। और जो इसमें जो थोड़ा बहुत मट्ठा रह जाता है वो अच्छे से निकाल दूँगी और रख दूँगी पकने के लिए। तो चलिए घी बाहर से नहीं लेना पड़ता, घर में ही जितना अपना यूज के लिए ना हो जाता है। बस जैसे आप लोगों को मैंने अभी दिखा रही थी कि बन गया है। और ये जो मट्ठा बचता है ना इसको मैं डाल दूँगी बाहर, तो छोटे मोटे जो कुत्ते रहते हैं ना तो वो सब पी लेते हैं, फेंकना नहीं, फेंकती नहीं है हम लोग। और यहाँ पास दाल बन चुकी है, इसके बाद घी भी हमने रख दिया था पकने के लिए। अब मैं रख देती हूँ फटाफट से चावल बनने के लिए। तो चलिए यहाँ पर चावल रख दिया है। बाकी का आप छोटे मोटे जो बर्तन है ना लगी हाथ में उनको भी साफ़ कर लेती हूँ। ये जो घी का है बना था मट्ठा, इसको मैं डाल के आती हूँ बाहर। बाहर हम लोगों ने जिसमें मिट्टी के बर्तन होते हैं ना वो रखे हुए हैं, एक खाने के लिए और एक पानी के लिए।
तो चलिए यहाँ पास खाना पीना खाने के बाद फिर सारे ना बर्तन मैंने इकट्ठा ही धुले थे। जैसे कि पहले बोला कि छोटे मोटे बर्तन धुल लूँगी, फिर भी मैंने सारे इकट्ठा बर्तन ही धुले और थोड़े से ना ज़्यादा ही हो जाते हैं इकट्ठा धुलो तो। इसके बाद इस शाम का टाइम है, करीब पाँच बजे के आसपास का टाइम होगा। तो यहाँ पास मैं रख रही थी चाय बनने के लिए और चाय रखेंगे, साथ ही साथ जो ये ढेर सारे बर्तन दिख रहे हैं ना, इनको भी लगे हाथ ना फटाफट से मैं लगा दूँगी। तो चलिए शाम का जैसे कि साढ़े चार या पाँच बजते हैं तो ऑफकोर्स चाय चाहिए और मैं तो पीती ही थी ना, आजकल ये भी थोड़ा सा चाय ना ज़्यादा ही पीने लगे तो इनको ना शाम को दो बार चाहिए। जब मैं तो एक ही बार बनाती थी, पर शाम को दो बार अभी बना रही हूँ, करीब साढ़े छः बजे के आसपास फिर से चाय बनानी पड़ेगी। तो चलिए जल्दी जल्दी से बनाते हैं, लगे हाथ ही किचन भी थोड़ा बहुत ना कुछ ना कुछ गिर जाता है तो साफ़ कर लेती हूँ और फिर चाय पीते हैं और, और फिर यही शाम वाला जो काम होता है इवनिंग वाला वो शुरू हो जाएगा। और यहाँ पास कप निकाल लिया गिलास साथ में ना, इसको ना इतनी गंदी आदत पड़ गई है इसको चाय बन इसको ही बनानी है, मतलब डेली बोलता है कि चाय मुझे बनाना है, जिद करता है। और अभी क्या है ना कि छोटा है, गिर उर गया चाय साय ना तो फालतू में जल जाएगा, तो ये मैं सोचती रहती हूँ। मगर नहीं, जैसे चाय बनाने जाओ ना वैसे जाएगा, मैं बना मम्मी मैं चाय बनाने वाला हूँ, तो उसको मैं नहीं देती कि कहीं जल उल जाएगा तो फिर अच्छा भी छोटा है। इसके बाद सारे बर्तन मैंने लगा दिए हैं, जैसे कि देखा अभी चाय मैंने गैस को ना स्लो कर दिया था कि जब तक मैं चाय बनेगी अब तक ये बर्तन वाला काम मेरा ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पास मैं आलू रख रही हूँ बॉयल करने के लिए, क्योंकि मुझे बनाना है बर्गर। अभी आगे आप लोग देखेंगे तो जब तक चाय वाय पियेंगे जब तक मैं आलू ना बॉयल हो जाएंगी। तो इनको धुलाई करके अच्छे से और रख देती हूँ उबलने के लिए और चाय फटाफट से छान लेते हैं। तो जितनी मुझे चाहिए थी आलू उतना ही रख दिया, दो चार आलू एक्स्ट्रा करके रख दी हूँ ताकि कुछ ना कुछ और बनाना होता है सब्जी रात में नाइट में तो काम आएगी। तो चलिए यहाँ पर चाय मेरी पक चुकी है और छान लेते हैं और लगे हाथ रख दूँगी आलू, जैसे कि बताया। बन जो बर्गर बनाने के बन काफ़ी टाइम से लेके आए थे, तीन चार दिन से रखे हुए थे, तो वो मतलब वो फिर उनकी ख़राब हो जाते हैं। तो मैंने फाइनली टाइम निकाल लिया कि जल्दी से बना लेती हूँ उनको। और, और बच्चे भी बोल रहे थे ना, जैसे कि दो तीन दिन से हो गए फ्रिज में रखे हुए बन, तो देख रहे थे ना, तो बोल रहे थे कब बनाना है। तो आज देखती हूँ, ज़्यादा सब्जियाँ नहीं थी मेरे पास, बहुत कम ही थी, और ना तो शिमला मिर्च था ना धनिया की पत्ती थी, एकदम से कम कम सब्जियों में मैंने बनाया था बर्गर। अभी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी सिंपल तरीके से, हाँ पर टेस्टी बना था ना तो चटनी, क्योंकि धनिया पत्ती थी नहीं तो ग्रीन चटनी भी नहीं बनी थी। और बस।
तो चलिए गैस को हमने स्लो कर दिया। इसके बाद आ, सारी तैयारी यहाँ पास लग गई है, करने लगी हूँ। तो टिक्की मैंने फ्राई कर लिया है बनाकर और आलू को मैंने अच्छे से बॉयल किया, जैसे कि देखा आप लोगों ने रख दिया था। उसमें फिर मैंने प्याज और सारे मसाले जो भी होते हैं घर के वो सारे मिक्स किए और इसके बाद अच्छे से उसमें थोड़ा सा हमने पोहा मिक्स किया है। पोहा का पहले ही मैंने भिगो दिया था और उसके आटा टाइप से लगा लिया था, तो पोहा मिक्स करके बनाया है। इसके बाद तो यहाँ पास मैं रेसिपी एक सूट कर रही थी, आप लोगों को पहले ही मिल, मिल चुकी होगी। तो चलिए यहाँ पास प्लेट रखा और एक मैट रखती हूँ। ये फ्रिज वाला मैट है क्योंकि इसमें वाइट है, वाइट में थोड़ा सा ना वीडियो अच्छे से सूट होती है। तो जैसे बन मैंने सेक लिया, एक साइड मेयोनीज लगा दिया, दूसरा साइड साइड टमाटो केचप, जो टिक्की हमने रेडी किया टिक्की रख दिया। इसके ऊपर एक ना स्लाइस चीज़ का रख देंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी वेजीज जैसे कि प्याज हो गया, टमाटर हो गया, थोड़ा सा यहाँ पास मैं रख देती हूँ पत्ता गोभी। खीरा मेरे पास नहीं था, ख़त्म था, इसलिए खीरा हम लोगों ने नहीं रखा। बस बन रखना है और एक टूथपिक लेना है, उसको सेट कर देना है। तो ये बन गए बर्गर होममेड और अच्छे बने थे, बस कुछ चीज़ों की कमी थी इसमें, पर मैनेज हो गया। और अब बच्चों को एक एक करके मैंने बना कर दे दिया है, बस एक और बनाना है तो फटाफट से बना लेती। साथ ही साथ ना ये जो किचन फैला हुआ है ना, इसको भी फटाफट से मैं साफ़ कर लेती हूँ। तो एक रेसिपी शूट करने में कितना किचन फैलता है ना, जैसे कि देख सकते हैं। और अकेले सब मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बच्चे रहते हैं तब कुछ बच्चे वीडियो शूट कर देते हैं, मगर अब सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा ना फैल जाती है। तो बस बर्गर जैसे कि मैंने रख दिया है, आलू थोड़ी सी बच गई है, इसको ढक के रख देंगे फ्रिज में, कुछ ना कुछ इसका फिर बाद में बन जाएगा। और लगे हाथ ना फटाफट से किचन भी क्लीन कर लेती हूँ, नहीं तो फिर अभी थोड़े टाइम के बाद फिर मुझे ही करना है और बहुत ज़्यादा किचन फैल जाता है। तो चलिए लास्ट बन रह गया था तो इसको भी फटाक से ना आ, बस सॉस सॉस लगा के तैयार कर देते हैं। और बस बच्चों को पसंद आया, टिक्की अच्छी बनी थी, जैसे बताया कि थोड़े बहुत चीज़ों की कमी थी। और मैंने फ़र्स्ट बार बर्गर बनाया, शायद फ़िलहाल मुझे याद नहीं है, अगर कभी बनाया होगा तो, तो फ़र्स्ट टाइम ही बनाया था, पर अच्छा बना था। थोड़ी सी जैसे कि बताया कि चटनी उटनी की थोड़ी सी कमी थी और बस उतना ही, बस फटाफट से बना दिए हैं। और लगे हाथ ना किचन भी क्लीन कर दिए हैं। आ, मतलब थोड़ी बहुत भी किचन बाकी है ना, ये करना है। साथ में जो सारे बर्तन, कुछ रेसिपी बनाओ तो बर्तन भी बहुत हो जाते हैं और टाइम भी लगता है। ऑफकोर्स एक डेढ़ घंटे ना आराम से टाइम लग जाता है, पहले तैयारी करो, फिर शूट करने के लिए हो जाता है कि आप जो नॉर्मली खाना बनाते हो तो कैसे भी बना लेते हो, मगर शूट करने के लिए थोड़ा सा तो टाइम देना पड़ता है, अलग ही है। और जिससे आलू बच गई थी उसको हमने फ्रिज में रख दिया है। ये ले के चलते हैं बच्चों को, बच्चों के पापा को, अगर खाते हैं तो सबको देते हैं। ये मैट है ना फ्रिज का, ये वीडियो शूट करने के लिए है मेरे।